Hello everyone, I hope you are doing well. I am Prithvi. So आज हम डिस्कस करेंगे असम की जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है आज डिस्कस करेंगे। असम में जो यूनेस्को द्वारा दो नेशनल पार्क को जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में जो है ऐड किया है। पहला है हमारा काजीरंगा नेशनल पार्क और दूसरा है हमारा मानस नेशनल पार्क। सब लोकेशन देख लेते हैं कि ये कहाँ पर स्थित है। ये है हमारा प्यारा भारत और ये है असम। असम की राजधानी है दिसपुर और असम जो है भूटान वो बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है। और असम में ही जो है काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस नेशनल पार्क है। ये है हमारा असम का मैप और आप देख सकते हैं कि जो असम में जो है बहुत सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, वो बहुत और नेशनल पार्क हैं। अगर आप पूर्व से पश्चिम की ओर चलते हैं तो सबसे पहले आता हमारा डिब्रू डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क, उसके बाद है हमारा काजीरंगा नेशनल पार्क, उसके बाद है हमारा लखोवा नेशनल पार्क और उसके बाद ओरंग नेशनल पार्क और उसके बाद है हमारा पोवितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और सबसे पश्चिम में जो है वो है मानस नेशनल पार्क। आपको एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है कि असम में जो नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, उनका पूर्व से पश्चिम के सीक्वेंस में लगाइए, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा जो नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूर्व में है और कौन सी पश्चिम में है। तो ये रिदम आपको, ये पूरी लोकेशन आपको जो है ध्यान में रखनी होगी। तो जो असम की जो काजीरंगा नेशनल पार्क है और जो मानस नेशनल पार्क है, इसको यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऐड किया गया। आप ये जो देख रहे हैं ना, यहाँ वाइट जैसी लाइन है नीचे को, ये जो है ब्रह्मपुत्र नदी है जो चाइना से होकर फिर अरुणाचल प्रदेश से में जो है भारत में जो है एंटर करती है। उसके बाद जो है जब वो असम में बहती है तो असम में जो है इसको ब्रह्मपुत्रा नदी के नाम से जाना जाता है। असम पर ही में जो है ब्रह्मपुत्रा नदी जो मैदानों में प्रवेश करती है। तो जो ब्रह्मपुत्रा नदी है उसके दक्षिण में स्थित है काजीरंगा नेशनल पार्क। याद रखना कि लोकेशन माइंड में रखना, जो डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क है वो भी दक्षिण में है, काजीरंगा नेशनल पार्क भी दक्षिण में है, लखोवा जो नेशनल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वो भी दक्षिण में है, और जो ओरंग नेशनल पार्क है ना वो ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में स्थित है, और पोवितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या है ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षिण में है, और मानस नेशनल पार्क कहाँ है वो ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में है। ओके, तो ये थे असम में जो है काजीरंगा और मानस नेशनल पार्क की लोकेशन। अब चलते हैं इनके काजीरंगा नेशनल पार्क। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम राज्य में स्थित है। यह राष्ट्रीय उद्यान भारतीय गैंडे, जो एक सींग वाले गैंडे हैं ना, जो आप यहाँ पर पिक्चर में देख रहे हो, जो एक सींग वाले गैंडे ना, इसके लिए जो है काजीरंगा नेशनल पार्क बहुत फेमस है। 2016 में इसे टाइगर रिजर्व भी घोषित किया गया था। आपको पता है कि जो टाइगर टाइगर प्रोजेक्ट था वो 1973 में चलाया गया था। और जो काजीरंगा नेशनल पार्क है इसको जो 2006 में जो है टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। वर्ष 1985 में काजीरंगा राष्ट्रीय वन को यूनेस्को ने, यूनेस्को द्वारा जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऐड किया गया। कब? 1985 में। और कब जो है काजीरंगा नेशनल पार्क को जो है टाइगर रिजर्व घोषित किया गया तो 2006 में। और किस लिए प्रसिद्ध है? तो एक सींग वाले गैंडे के लिए। ओके, कहाँ पर है? तो असम में। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या मानस मानस वन्यजीव अभयारण्य। मानस वन्यजीव अभयारण्य असम राज्य में भूटान हिमालय के की की पहाड़ियों के नीचे स्थित है। मैंने आपको मैप में मैप में भी दिखाया था। यह है मानस की लोकेशन और ये जो है भूटान की जो पहाड़ियाँ हैं ना उसके जस्ट बिल्कुल नीचे जो है मानस नेशनल पार्क है जो असम में पड़ता है। ओके, यह एक अद्वितीय जैव विविधता और पारि परिदृश्य के लिए प्रसिद्ध है। मानस वह पहला रिजर्व था जो जिसे 1973 में जो है प्रोजेक्ट टाइगर के तहत, जो 1973 में जो प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया था उसके तहत जो है मानस पहला जो रिजर्व क्षेत्र था जिसे जो है टाइगर रिजर्व के नेटवर्क में शामिल किया गया। सबसे पहले किसको जो है टाइगर रिजर्व के नेटवर्क में शामिल किया गया तो मास, मानस नेशनल पार्क को। मानस वन्यजीव अभयारण्य को उन्नीस सौ पचासी में 1985 में यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में जो है ऐड किया। ओके, उन्नीस सौ पचासी में विश्व विरासत स्थल के रूप में चिन्हित किया गया। किसको? मानस जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। 1989 में मानस को एक बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा हासिल हुआ। कब जो है मानस को जो है मानस जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसको जो है कब बायोस्फीयर रिजर्व जो है घोषित किया गया तो 1989 में। इससे पहले जो इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया जा चुका था। ओके, पूर्व में धनसिरी नदी से, धनसिरी आप जानते हो जो धनसिरी और सुबनसिरी है ना वो हमारे ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं। जो मानस नेशनल पार्क है वो धनसिरी नदी के पूर्व में वो सकोश नदी के पश्चिम तक जो है फैला हुआ है। इसका जो विस्तार है ना वो धनसिरी नदी से धन या मान लीजिए यह धनसिरी नदी है ना, धनसिरी नदी के पूर्व से सकोश नदी के पश्चिम तक, मतलब इस वहाँ तक जो इसका क्या है विस्तार, वहाँ तक ये जो है मानस नेशनल पार्क फैला हुआ है। ओके, तो गाइस ये था हमारा असम के जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट थे, कौन कौन से थे? काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस नेशनल पार्क। और आपने देखा कि असम में जो है कौन कौन से नेशनल पार्क है, कौन कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। एक बार रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पूर्व में जो है वो है डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क, उसके बाद है हमारा काजीरंगा नेशनल पार्क, उसके बाद है हमारा लखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और उसके बाद है हमारा औरंग नेशनल पार्क, और उसके बाद हमारा पवित्र वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और सबसे लास्ट में जो सबसे पश्चिम में है वो है मानस नेशनल पार्क। देखिए गाइस, एग्जाम में जो है इन नेशनल पार्क का जो का पार्कों से जो है क्वेश्चन पुट होता ही है, और इसमें या तो आपको सीक्वेंस दिया जाएगा या आप आपसे पूछा जाएगा कि निम्न में से कौन सा पार्क जो है या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो असम में स्थित है। ठीक है, तो आप अपने माइंड में इस मैप को उतार लेना। सो आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस, तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और स्टेट की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के साथ, या सॉरी वर्ल्ड हेरिटेज साइट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय गाइस।